इजराइल की मुसीबतें एक बार फिर से लगातार बढ़ती जा रही हैं क्योंकि तुर्की ने उस पर सीधा निशाना साधने की तैयारी कर ली है। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इजराइल की जो खुफिया एजेंसी जिसका नाम मोसाद है, उसमें 30 से ज़्यादा जो उसके एजेंसी के एजेंट हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं और गिरफ्तार किए जाने वाले देश है तुर्की। तुर्की द्वारा उसके एजेंसी में जो मोसाद जिसका नाम है उसमें गिरफ्तार कर लिए गए हैं 30 से ज़्यादा एजेंट, क्योंकि ये उनके मुताबिक तुर्की ने एक वीडियो जारी करी है। तुर्की ने सीधा निशाना साधने की प्लानिंग जो कर ली कर ली है इजराइल पे, उसका कारण ये है कि इजराइल की खुफिया एजेंसी जिसका नाम मोसाद है उसमें से 30 से ज़्यादा एजेंट को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया गया है। और कारण ये बताया जा रहा है कि जो तुर्की में रहने वाले लोग हैं, तुर्की में जो फ़िलिस्तीनी लोग रह रहे थे उस पर लगातार इजराइल ने निशाना साधने की प्लानिंग कर ली थी। न्यू एजेंसी रूटर के मुताबिक तुर्की में रहकर लोगों पर निशाना बनाने की कोशिश की जा रही थी। तुर्की ने सीधा ये बोला था कि जहां पे वो लोग रह रहे हैं तुर्की में, अगर इजराइल लगातार हमला करेगा या कोई भी साजिश करेगा तो हम सीधा इजराइल पे निशाना साधेंगे। अगर तुर्की को थोड़ी थोड़ी सी भी भनक लगती है तो उसने कहा था कि हम सीधा इजराइल के जो लोग हैं उनको दबोच दबोच लेंगे और इजराइल पे हमला कर देंगे। तुर्की ने एक वीडियो जारी करी है जिसमें उसने ये कहा है कि तुर्की के खुफिया एजेंसी और पुलिस कई जगहों पर छापेमारी कर रही थी। तुर्की ने एक वीडियो जारी करी है जिसमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि इजराइल के एजेंट, जो एजेंसी है मोसाद, उसके एजेंट लगातार इजराइल की बिल्डिंग पर गए और वहां पे छापेमारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तुर्की के इस्तानबुल शहर में छापेमारी की गई, वहां पे एक बिल्डिंग में 30 से ज़्यादा लोग एक कार में भरकर आते हैं और वहां पे छापेमारी करना शुरू कर देते हैं। ये वीडियो तुर्की ने अपने ही एक उसमें जारी करी है और कहा है कि इस तरीके से अगर इजराइल लगातार अगर इस तरीके से छानबीन करेगा या अगर उसे थोड़ी सी भी भनक लगनी थी तो वो इजराइल पे सीधा हमला साधता। तो अब सीधा मुकाबला तुर्की इजराइल का तुर्की से किया जा रहा है, क्योंकि इस तरीके की वीडियो सामने आना और इस तरीके से सीधा तुर्की में घुस के वहाँ के लोग जो फिलिस्तीनी लोग रह रहे हैं उनको मारने की प्लानिंग करना तुर्की को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। और उस वीडियो में लगातार ये भी दिखाया जा रहा है कि 50 से ज़्यादा ठिकानों पर छापेमारी की गई, वहां पे एक डजन तक गाड़ियां लाई गई और छापेमारी की गई। इसके कारण तुर्की में एक इजराइल के खिलाफ फौज तैयार करी जा रही है। जिस तरीके से तो जो इजराइल के सैनिक हैं और एजेंट है, इस तरीके से तुर्की में घुस जाना और उस पर छापेमारी करना तुर्की को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ और वो सीधा इजराइल के खिलाफ एक फौज तैयार कर रहा है। और साथ ही साथ इजराइल ने जो अपने एजेंट भेजे थे उसमें ये भी बोला था कि साफ साफ फिलिस्तीनियों पर नज़र रखना है और जिस तरीके से और आदेश का हमला भी दे सकता था कि साथ ही साथ नज़र भी रखना है और आदेश के हमले की भी उन्होंने कह दिया था कि हमला भी किया जाएगा फिलिस्तीनियों पर। जिस तरीके से इसराइल कह रहा है कि हम पूरा फिलिस्तीन ही खत्म कर देंगे, उस तरीके से तुर्की में भी घुस के फिलिस्तीनी लोगों को मारना ये कहाँ का न्याय है? वहीं दूसरी तरफ़ देखा जा सकता है कि तुर्की अपनी एक फौज तैयार कर रहा है इसराइल के खिलाफ और लगातार जिस तरीके से ये जो युद्ध है ये रुकने में नहीं आ रहा है, तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं इसराइल के प्रधानमंत्री, उन पे क्या सनक सवार हो गई है कि वो ये युद्ध को रुकने ही नहीं दे रहे हैं। फिलिस्तीनी फिलिस्तीनी लगातार मारे जा रहे हैं, साथ ही साथ जो इसराइल में रहने वाले लोग हैं वो भी लगातार मारे जा रहे हैं, लेकिन ये युद्ध में विराम नहीं लग पा रहा है। और अब तो हद ये हो गई है कि तुर्की खुद एक फौज तैयार कर रहा है जिसमें इसराइल के इसराइल पे सीधा वो सीधा निशाना साधेगा। पहले से ही इसराइल का मुकदमा जो है वो इंटरनेशनल कोर्ट में चल रहा है नरसंहार को लेके, और दूसरी तरफ़ अब इस तरीके से तुर्की का, तुर्की में जो एजेंट है इसराइल के, वो 30 एजेंट पकड़े जाना। अब क्या लगता है, सवाल यही उठ रहा है कि अब क्या जो इसराइल के 30 एजेंट पकड़े गए हैं, क्या इसराइल इसराइल के प्रधानमंत्री इसको एक्सेप्ट करेंगे? किस तरीके से 30 एजेंटों को एजेंट को भेज देना और तुर्की के लोगों पर नजर रखवाना, क्या उसको एक्सेप्ट करेंगे या क्या होगा? पहले से ही मुकदमा चल रहा है इंटरनेशनल कोर्ट में, अब उसके बाद ये चीज़ हो जाना, लेकिन युद्ध अभी भी रुकने को नहीं हो रहा है। लगातार जो लोग हैं वो लोग इसमें मारे जा रहे हैं। युद्ध युद्ध अगर कहें तो दो देशों का है, लेकिन इसमें जो लोग पिस रहे हैं, मारे जा रहे हैं, वो जो है आम लोग हैं, आम जनता है, महिला है, बच्चे हैं। बच्चे तक को नहीं छोड़ा गया है इसराइल के लोगों ने। फिलिस्तीन की जो, फिलिस्तीन के लोगों के कई सारे वीडियो देखे होंगे आप लोगों ने, इसमें पाँच साल के बच्चे, कई कई महीनों के बच्चे मारे जा रहे हैं और इस तरीके का नरसंहार कर रहा है इसराइल फिलिस्तीन के लोगों पर। एक ज़मीनी लड़ाई जो है इस तरीके से, इस तरीके का रूप ले ले, ले लेगी कि तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ये युद्ध नहीं रुका है। पहले इंटरनेशनल कोर्ट में मुकदमा चलना कि नरसंहार किया जा रहा है इसराइल के खिलाफ इसराइल में, और फिर इस तरीके से इसराइल ही अपने 30 एजेंट भेज देता है तुर्की में नज़र रखने नज़र रखने के लिए फिलिस्तीनियों पर। वहीं तुर्की ने पहले ही ये बोल दिया था कि अगर हमें थोड़ी सी भी भनक लगेगी तो हम इसराइल पे सीधा निशाना साधेंगे, लेकिन उसके बाद भी इसराइल नहीं माना है और अपने एजेंट को भेज दिया। लगातार बिल्डिंग में छापेमारी की गई। एक तरीके से अगर देखा जाए तो एक डजन गाड़ियां भेजी गई थी पचास से ज़्यादा ठिकानों पर कि वहां पे नज़र रखा जाए फिलिस्तीनी क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, क्या उनके खिलाफ कौन सी साजिश कर रहे हैं। और उसके बाद ही जो इसराइल की जो ये एजेंसी थी मोसाद, मोसाद था एजेंसी का नाम, वो वहीं वहीं जो तुर्की की एजेंसी थी, तुर्की के एजेंसी के जो एजेंट थे उन्हीं लोगों ने तीस एजेंटों को, तीस एजेंट को पकड़ा था जो इसराइल के एजेंट थे। तो इस तरीके से इसराइल का लगातार फिलिस्तीनियों पे हमला करना, साथ में तुर्की भी अब इसमें लपेटे में आ गया है। अब देखना यह है कि कब तक ये नरसंहार चलता रहेगा और कब जाके रुकेगी ये लड़ाई। अब देखते ही देखते नई मुसीबत में फंसता जा रहा है इजराइल। कहते हैं ना कि जब मुसीबत आती है तो एक साथ आती है। पहले इस तरीके की मुसीबतें सामने आना, हजबुल्ला, हमास और हूती जो ट्रिपल एच था, पहले ये तीनों मिलके एक साथ हमला करते हैं और उसके बाद अब तुर्की भी इसमें शामिल हो गया है इसराइल को लपेटे में लेने के लिए। लेकिन कब तक ये चलता रहेगा, क्योंकि जो प्रधानमंत्री जो इसराइल के बेंजामिन नेतन्याहू है वो मानने को नहीं तैयार हो रहे हैं। अब क्या लगता है कि जो तीस एजेंट जो पकड़े गए हैं तुर्की में, क्या ये जो एजेंट है इसको एक्सेप्ट करेंगे या साफ इनकार कर देंगे कि हमारे द्वारा ये एजेंट नहीं भेजे गए थे? तो बाकी देखना यह है कि नया साल आ चुका है, 2023 की ये लड़ाई थी, 2024 आ चुका है, लेकिन अब तक ये लड़ाई नहीं रुकी है। कब तक यहाँ पे आम जनता को पिसना पड़ेगा एक दो देशों की लड़ाई में, क्योंकि जो लड़ाई है वो रुकने को नहीं आ रही है। बीच में सीज फायर लगाया गया सीज फायर लगाया गया था, लेकिन उसके बाद दोबारा ये युद्ध शुरू हो चुका है। अब तुर्की भी इसमें शामिल हो चुका है। बाकी अब देखते हैं ये लड़ाई कहाँ तक जाएगी, कब तक रुकेगी, क्योंकि तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। लेकिन आप हमारे साथ बने रहें, क्योंकि ऐसी ही खबरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद।